Hello दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Career Tech funda में। मैं खुशबू और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि CITS का form कब आएगा, form के आने के बाद एग्ज़ाम आपके कब होंगे और तैयारी के लिए आपको कितना समय मिल जाएगा। इन सभी प्रश्न पर जो है आज हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि लोगों के मन में बहुत सारे प्रश्न हैं और लोग कमेंट करके पूछ भी रहे हैं कि ये एग्ज़ाम कब होगा और हमें तैयारी के लिए कितना समय मिलेगा। ठीक है, साथ ही साथ इसमें हम और एक चीज़ बताएंगे कि आप अगर अपीयरिंग में हैं, आईटीआई कर रहे हैं और सेकेंड ईयर में हैं तो आप इस form को फिल कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, इस वीडियो में ये बात भी बताई जाएगी। साथ ही साथ आपको बताया जाएगा कि जो है आपके एग्ज़ाम सेंटर्स कहाँ-कहाँ, किस-किस शहर में होंगे। ठीक है, तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आपको ये दिख रहा होगा, ये प्रॉस्पेक्टस है 2022 का सेशन का। ठीक है, 2022 सेशन का ये प्रॉस्पेक्टस है। आ, इसमें अगर हम बात करें पिछले बार ऑनलाइन आपका एप्लीकेशन कब से स्टार्ट हुआ था, तो 6 जून से जो है आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो गया था और 25 जून तक जो है आपके फॉर्म फिलअप हुए थे। ठीक है, 25 जून तक आपके फॉर्म फिलअप हुए थे, यानी कि यहाँ पर सीधे सीधे जो है आपको 20 दिन आपका फॉर्म फिलअप हुआ था। Then उसके बाद then उसके बाद आपको 15 से 16 दिन बाद आपका मॉक एग्ज़ामिनेशन स्टार्ट हो गया था। मॉक एग्ज़ामिनेशन की बात करें तो मॉक टेस्ट क्या होता है, इसके इसके ऊपर हम डिटेल वीडियो बना चुके हैं, तो उसको आप प्लेलिस्ट पे जाके देख सकते हैं। ठीक है, मॉक टेस्ट स्टार्ट हुआ हो गया था और उसी दिन से आपका ये हॉल टिकट यानी एडमिट कार्ड भी आ गया था। तो बहुत ज़्यादा आपको समय नहीं मिल रहा है, फॉर्म फिलअप होने के बाद एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिल रहा है। एग्ज़ाम ये मॉक टेस्ट भी आप एक हफ्ते तक इस मॉक टेस्ट को लगा सकते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ऑनलाइन जो है आपके एग्ज़ाम्स होते कैसे हैं, है ना। तो यहाँ पर आप मॉक टेस्ट भी लगा सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर क्या हो गया था, आपके एडमिट कार्ड भी आ गए थे, उसे आप डाउनलोड कर सकते थे। Then क्या हुआ, 17 जुलाई तक आप मॉक टेस्ट और एडमिट कार्ड लगा सकते हैं और 17 जुलाई को ही आपका सीबीटी एग्ज़ाम डेट था, है ना, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो था ऑनलाइन, वो आपका 17 जुलाई को स्टार्ट हो गया था। तो आप देख रहे होंगे कि फॉर्म फिल होने के बाद कितना कम समय मिलता है। तो अगर आप अपनी प्रिपरेशन को लेकर अभी से तैयार नहीं हैं तो सीरियस हो जाइए और अपनी तैयारी में लग जाइए। जो अगर आपको अच्छे एनएसटीआई कॉलेज से, अपने स्टेट के एनएसटीआई कॉलेज से अगर आप चाहते हैं कि आपको दूसरे दूसरे शहर में जो है जाके, दूसरी जगह पे जाके, दूर जगह पे जाके आपको CITS ना करना पड़े, क्योंकि अगर आप अपने शहर को छोड़कर दूसरे शहर में जाते हैं तो क्या होगा, आपका खर्चा जो है, आपका खर्च जो है वो दुगना लग जाएगा। आप जो कम फीस में जितना कर सकते हैं उसका आप दुगना खर्च लग जाएगा अगर आप दूसरी कॉलेज में, दूसरे स्टेट के कॉलेज में जाकर करेंगे। फिर वहाँ पे क्या होगा, आपको लैंग्वेज इशू भी होगा, है ना। अगर आप यूपी बिहार से हैं और आपको चेन्नई में कॉलेज मिल गया तो वहाँ पर लैंग्वेज इशू भी होने के चांसेस हैं, है ना। बहुत सारी चीज़ें आपको नहीं समझ में आएंगी, ठीक। और वहाँ पर या तो आपको इंग्लिश आनी चाहिए या तो फिर आपको तमिल थोड़ी बहुत आनी चाहिए। तो हो ना हो आपको बहुत सारे प्रॉब्लम्स अगर आप दूसरे स्टेट में जाएंगे तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम आपको फेस करनी ही होगी, ठीक है। तो अगर जो भी स्टूडेंट्स अभी से सीरियस नहीं है तो अभी से सीरियस हो जाएं। अगर उनको अच्छे एनएसटीआई कॉलेज से करना है और अपने स्टेट के एनएसटीआई कॉलेज से करना है तो अभी से ही तैयारी में लग जाएं। देन उसके बाद क्या हुआ, आपका 26 जुलाई को ही रिज़ल्ट डिक्लेयर्ड हो गया। एग्ज़ाम 17 जुलाई को और 26 जुलाई को आपका रिज़ल्ट आ गया, यानी जो है आपको 10 दिन में आपका रिज़ल्ट आ जाएगा। देन आपको 2 दिन बाद ही क्या हुआ था, काउंसलिंग स्टार्ट हो गई थी। फर्स्ट फेज की जो काउंसलिंग थी वो आपकी 28 जुलाई से जो है, 28 जुलाई से 8 अगस्त तक जो है आपकी आ, ये फर्स्ट फेज की काउंसलिंग हुई थी। देन जो है 10 अगस्त से आपका 14 अगस्त के बीच में आपकी सेकेंड फेज की जो काउंसलिंग थी और स्पॉट एडमिशन्स थे वो शुरू हो गए थे। तो ये रही इम्पोर्टेंट डेट्स आपके CITS exams के रिगार्डिंग। पिछले ईयर का अगर सेशन देखते हैं, 2022 के सेशन का ये है, तो इसी के अकॉर्डिंग आप आ, समझ सकते हैं कि आपको किस तरह कितना समय मिल जाएगा फॉर्म के बाद तैयारी करने के लिए, ठीक। मेरा आ, मकसद बस यही था कि आपको अवेयर करा देना कि आपके फॉर्म आने के बाद ज़्यादा टाइम आपको नहीं मिलने वाला है, तो अभी से अभी अपने प्रिपरेशन में लग जाइए। अब बात करते हैं क्या आ, जो अभी सेकेंड ईयर आईटीआई में है वो स्टूडेंट्स इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। CITS का जो फॉर्म है वो सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स फिल करते कर सकते हैं, तो इसका जवाब है नहीं, नो, ठीक है। जो सेकेंड ईयर में है, अभी अपीयरिंग में है, वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते हैं। अगर हम बात करें पिछले ईयर के प्रॉस्पेक्टस के अकॉर्डिंग, इस ईयर का भी प्रॉस्पेक्टस नहीं आया है तो इस इस ईयर में आ, क्या रूल्स होंगे, क्या रेगुलेशंस होंगे, वो आपके इस ईयर के प्रॉस्पेक्टस के आने के बाद ही डिक्लेयर्ड कर पाएंगे इस बारे में। लेकिन अगर हम पिछले से सारे सेशंस का देखेंगे तो यहाँ पर अपीयरिंग वाले जो आईटीआई स्टूडेंट्स थे वो इस फॉर्म को फिल नहीं कर सकते थे, क्योंकि यहाँ पर जो ऑनलाइन एप्लीकेशन के समय आपके पास आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक है।
आईटीआई का सर्टिफिकेट ऑनलाइन एप्लीकेशन के समय आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो अब आगे हम बात करते हैं पिछले बार एग्ज़ाम सेंटर्स कहाँ कहाँ बनाए गए थे, है ना। पिछले पिछले ईयर आपके एग्ज़ाम सेंटर्स कहाँ कहाँ बनाए गए थे, तो अगरतला में बनाए गए थे, अगरतला में, ऐजवाल में, फिर इलाहाबाद प्रयागराज में भी सेंटर्स थे, बेंगलुरु में थे, भुवनेश्वर थे, कालीकट, चेन्नई, ठीक है, दादरा एंड नागर हवेली में भी थे, देहरादून, गोवा, गुवाहाटी, हल्द्वानी, हैदराबाद, इंदौर, ईटानगर, जयपुर, जोधपुर, जम्मू, जम्मू जमशेदपुर, कानपुर, कवरत्ती, कोहिमा, कोलकाता, लेह, लुधियाना, मुंबई, नोएडा, पानीपत, पटना, पोर्ट ब्लेयर, पांडिचेरी, राजपुरा, शिमला, श्रीनगर, त्रिची, ठीक है, त्रिवेंद्रम, तु, तुरा में, वडोदरा में और वैजाग में और विजयवाड़ा में एग्ज़ाम सेंटर्स बनाए गए थे इन इन शहरों में, ठीक है। तो लगभग इस ईयर भी बहुत सारे चेंजेस नहीं होंगे, सेम ही रहने वाला है। आ, कुछ डेट्स में इधर उधर हो सकता है या फिर थोड़ी बहुत आपके आ, जो एग्ज़ाम सिटी है एक दो सिटी और एडअप हो सकती हैं, ठीक है। तो ये रही आज की जानकारी। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और साथ ही साथ आप आपके मन में जो भी क्वेश्चंस आते हैं CITS entrance exam को लेकर, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में उसको पूछें, ठीक है। और साथ ही साथ हमारे प्लेलिस्ट को भी चेक कर लीजिए, CITS information से जुड़ी सारी अपडेट्स यहाँ पर दी जाती हैं। तो ऐसे ही वीडियो पाने के लिए, ऐसे ही अपडेट पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।